अरे भैया ये क्या लीक हो गया सिंघम अगेन का, इतनी बड़ी लापरवाही, कुछ समझ नहीं आ रहा भाई। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका सिंघम अगेन के एक और ज़बरदस्त एपिसोड में। बेसिकली जो गाइस यहाँ पे अजय देवगन के फैंस हैं वो कह रहे हैं कि ट्विटर में भाई सिंघम अगेन के कई शूटिंग के जो गाइस यहाँ पे वीडियो हैं वो लीक हो रहे हैं, कुछ फोटो लीक हो रहे हैं। एक तो मैंने भी लगा रखा है पीछे, और यहाँ पे जो चीज़ें दिखाई गई हैं इसके ऊपर आप रिएक्ट करो ऐसा कह रहे हैं। वहीं गाइस इसके अलावा भाई बुक माई शो में एक अलग ही तरीके का सुनामी आया है। बीते 24 घंटे में भाई जितने इसके बुक माई शो इंटरेस्ट बढ़े हैं, आप लोग कह सकते हो कि और किसी के नहीं, और किसी के नहीं, जितनी भी बड़ी बड़ी मूवीज़ हैं, लाइक अगर आप लोग पुष्पा टू की बात करते हो, लाइक कल्कि की बात करते हो, या फिर गाइस और भी किसी मूवी, सिंघम अगेन का क्या हुआ भाई, ऐसा क्या दिखा दिया गया है, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो लाइक सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. जैसे कि गाइज आप लोगों को ये बात तो पता ही होगा कि सिंघम अगेन जो रिलीज होने वाली थी और क्लैश करने वाली थी पुष्पा पार्ट टू से, वो कह सकते हैं कि अनऑफिशियली ही सही लेकिन पोस्टपोन हो गई है। यहाँ पे मेकर्स ने वैसे कोई नई रिलीज डेट के बारे में नहीं बताया है और बताया जा रहा है कि ये पोस्टपोन करने का जो यहाँ पे जो वजह है वो नन अदर देन शूटिंग अभी कंप्लीट नहीं हुई है मूवी की। मूवी एक बहुत आप लोग कह सकते हो कि भारी भरकम एक्शन और बड़े स्टार से सजी हुई मूवी है, जिसमें पोस्ट प्रोडक्शन का काम काफ़ी रहता है, तो जिसके वजह से इस मूवी को इन लोगों ने पोस्टपोन किया और मूवी की शूटिंग अभी भी चल रही है। इवन अर्जुन कपूर जो इस मूवी के मैन विलन हैं, उन्होंने तो अपना अपने हिस्से की काम कर लिया, अपने हिस्से की शूटिंग कर लिया। इवन आप लोग कह सकते हो कि गाने भी फिल्मा दिए गए हैं। लेकिन इंटरनेट में गाइज कुछ वीडियो वायरल हो रहे हैं जिसमें जैकी श्रॉफ इवन अजय देवगन लड़ाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे इन दोनों की हाथापाई चल रही है। ऐसा कोई गाड़ी उड़ते उड़ते वाला कोई सीन नहीं है, लेकिन रोहित शेट्टी कैमरा लेके दोस्तों आगे पीछे मतलब जिस तरीके से वो शूट करने के लिए जाने जाते हैं, मतलब डायरेक्टर भी वो, सिनेमेटोग्राफर भी वो, हालांकि कुछ पोर्शन के लिए ही वो करते हैं। तो गाइज यहाँ पे वो चीज़ें वायरल हो रही हैं, हालांकि मैं आपको दिखा नहीं सकता, <laughs> क्या पता मेकर्स कॉपीराइट भेज दे, क्योंकि गाइस ये सब चीज़ काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रहनी चाहिए और हम नहीं चाहते कि यहाँ पे आपका बिग स्क्रीन का जो मज़ा है वो ख़राब हो। लेकिन ये किसने वीडियो लीक किया, मुझे एक बात बताओ। और आप इतनी बड़ी मूवी की शूटिंग कर रहे हो और यहाँ पे कोई भी आप लोगों ने प्रोटेक्शन नहीं लगाया, मतलब जो भीड़ है अगर आप लोग उस वीडियो को जाके देखते हो तो पीछे लोग बाग साफ देखने को मिल रहे हैं। ये कश्मीर का गाइज एक शेड्यूल है, कश्मीर में शूटिंग चल रही है इसकी। बताया जा रहा है कि आठ दस दिन की शूटिंग वहाँ पे होनी है, मे बी शायद हो भी गई होगी, लेकिन लोग जैसे कि पुराने ज़माने में देखते हैं खड़े होके, वैसे गाइज देख रहे हैं वीडियो में। तो समझ नहीं आया यार। अब लग तो रहा है कि ये एक क्लाइमैक्स का सीन है, क्योंकि जैकी श्रॉफ भी दोस्तों इस वीडियो में देखने को मिल रहे हैं। हालांकि यहाँ पे इस वीडियो को देखने के बाद कुछ लोगों के दिमाग में नेगेटिविटी भी आ रही है, मतलब मेरी नहीं, मतलब जो गाइस हेटर्स हैं वो कह रहे हैं कि भाई जैकी श्रॉफ हैं, कश्मीर है। अब यहाँ पे आपने सूर्यवंशी में लास्ट में देखा होगा कि भाई कैसे बाजीराव सिंघम ने धमकी दिया था पाकिस्तान से निकाल के मारूंगा तुझे। तो कहीं ना कहीं इस मूवी का भी जो टॉपिक है वो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का दोस्तों होता हुआ दिखाई देगा। हालांकि इससे पुराने पार्ट्स में लोकली गाइस गुंडे थे, लेकिन अब ये टेररिस्ट से जुड़ गया है ये मूवी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे लोगों को डर है क्या इंडिया पाकिस्तान की ये जो टॉपिक है, क्योंकि अब इस टॉपिक में आई जितनी भी मूवी है वो उतनी चल नहीं रही, तो क्या कुछ नुकसान तो नहीं होगा। मेरा मानना ये है कि गाइस ये जो मूवी है आ, ये बाजीराव सिंघम के स्वैग के वजह से, रोहित शेट्टी के एक्शन के वजह से चलेगी। और कहीं ना कहीं यहाँ पे जिस तरीके से सूर्यवंशी लास्ट में दिखाया गया था, मुझे लगता है कि ये हाइप ऑलरेडी ले ले रखी है। और पूरी मूवी भाई, पूरी मूवी ऐसा थोड़ा ना होगा कि पाकिस्तान में जा रहे हैं मार रहे हैं, कुछ अलग गाइज यहाँ पे होगा ही होगा। आ, इसमें कई कैमियोज़ भी होते हुए दिखाई देंगे भाई आपको, अक्षय कुमार का, सूर्यवंशी का, सिम्बा का, तो कहीं ना कहीं मूवी ग्रांड है। और ये जो गाइस कह सकते हैं कि वीडियो वायरल हुआ, ये भी काफ़ी लुक इंटरेस्टिंग लग रहा है। देखते हैं कि आगे क्या होता है। बहरहाल गाइस यहाँ पे बुक माई शो इंटरेस्ट इसका दोस्तों किस तरीके से है, क्योंकि बीते 24 घंटे में भाई पाँच से छः हज़ार guys book my show interest भागा है। बारह हज़ार कुछ था, अभी सत्रह हज़ार और तीन सौ गाइस कुछ इसका बुक माई शो इंटरेस्ट पहुंच गया है, जो कि मेरे हिसाब से एक एक बहुत बड़ी चीज़ है भाई, बहुत बड़ी चीज़। बहरहाल गाइस यहाँ पे लोग पूछ रहे हैं कि भाई रिलीज़ कब होगी, रिलीज़ तो बताओ रिलीज़ कब होगी। कुछ कह रहे हैं कि शायद दिवाली में अब कंगुआ आ रही है तो अब शायद ये दिवाली में भी रिलीज़ ना हो, क्योंकि इसका तो भरोसा ही नहीं है कि ये मूवी गाइज मतलब भरोसा बोल रहा हूँ, इसका मतलब उम्मीद छोड़ दो कि ये इंडिपेंडेंस डे में रिलीज़ होगी, यानी कि जो पुष्पा है उससे टकराएगी, पुष्पा टू से ये गाइज नहीं टकराएगी। इस मूवी का काफ़ी काम रहता है। तो भाई ये दिवाली का जो गाइज डेट है, बताया जा रहा है कि कंगुआ के मेकर्स भी वही डेट को टारगेट कर रहे हैं। तो अब देखते हैं कि गाइस क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे आ, आसमान से गिरे खजूर पे लटके वाला सीन ना हो जाए, क्योंकि कंगुआ की भी एक बहुत ग्रांड मूवी होती हुई दिखाई दे रही है। उसमें मैन विलन जो एंटागोनिस्ट हैं वो हैं बॉबी देओल। भले ही सूर्या अभी तक हिंदी मूवी में इतने बड़े नाम उनका नहीं है हिंदी बेल्ट में, लेकिन बॉबी देओल अभी लॉर्ड बॉबी देओल कहला रहे हैं। तो गाइस ये कुछ टेंशन है, ये कुछ सीन है। हालांकि इसके बाद भी एक और अपडेट आया था, मे बी शायद हो सकता है कि सिंघम अगेन इस साल आए ही ना, हम मे बी 2025 के गणतंत्र दिवस में शायद इसको रिलीज़ किया जाए। अब गणतंत्र दिवस में भी एक मूवी ने भाई पहरादार रखा है, आमिर खान प्रोडक्शन हाउस की मूवी है, सन्नी देओल है उसमें, लाहौर उन्नीस सौ सैंतालीस। तो भाई देखते हैं कि भाई ये लोग अब कब रिलीज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे अगर दिवाली में आएगी तो मेरे हिसाब से दोस्तों काफ़ी ठीक हो जाएगा। अब कंगुआ का तो सिर्फ ये उड़ती उड़ती बातें हैं कि वो उस दिन आएगी। बाकी इसमें दोस्तों आपका क्या कहना है, और ये जो कुछ वीडियोस वगैरह वायरल हो रहे हैं, मेरे हिसाब से यहाँ पे मेकर्स को इनको हटवाना चाहिए भाई इंटरनेट से।
और कहीं ना कहीं आ, क्या पता मेकर्स की खुद की चाल हो, क्योंकि आजकल गाइस देखो कैसे रामायण की फ़ोटो लीक कराया गया, खुद एक सेट बनाया इन लोगों ने और वहाँ से भी फ़ोटो लीक हो गया। ये तो ये तो सड़क है, सड़क के कितने वीडियोस आप लोग रोक पाओगे? तो बताओ क्या है कहना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।